महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय WARDHA के इस स्टूडियो में आप सबका हार्दिक स्वागत। आज हम लोग समकालीन कविता का परिदृश्य विषय पर यहाँ हैं। मैं आप लोगों से परिचय कराऊं। हमारे दाहिने हाथ की तरफ बनारस हिंदी विश्वविद्यालय के वरिष्ठ आचार्य प्रोफेसर वशिष्ठ नारायण त्रिपाठी जी हैं। आप प्रोफेसर चंद्रकला त्रिपाठी जी, हिंदी और मराठी के सुप्रसिद्ध लेखक और अनुवादक डॉक्टर दामोदर खड़से जी, हिंदी के वरिष्ठ मंच के कवि और गीतकार बुद्धिनाथ जी, बुद्धि नाथ मिश्र जी आज हमारे बीच में हैं। मैं प्रोफेसर चंद्रकला त्रिपाठी जी से ये निवेदन करूंगा कि वो कृपया इस विषय पर प्रकाश डालें कि जो आज समकालीन कविता का जो परिदृश्य है, जो हम ये मानते हैं कि लगभग अस्सी के बाद की जो कविता है, जिसमें बहुत ऐसे कवि हैं कि जिनका कि हिंदी में एक अलग प्रकार का योगदान है और जिनका नाम भी है, तो आप उन कवियों को अपनी परंपरा से, यानी जो उन्नीस सौ अस्सी से जो पहले के जो की जो हिंदी कविता है और उन्नीस सौ बाद की अस्सी के बाद की जो कविता है, यानी जो हमारी समकालीन कविता है, इसको किस तरह से अलग करेंगी कि समकालीन कविता क्या उस अपनी पूरी जो जो पुरानी कविता है, अस्सी से पहले कविता, क्या उससे जुड़ी है, और जुड़ी है तो कहाँ तक जुड़ी है?
आ, पहली बात तो ये है कि आ, हिंदी कविता में आधुनिक हिंदी कविता जिसे हम कहते हैं, उसका एक स्पष्ट सामाजिक और समाज की पुनर्रचना से संबंध रहा है। हम एक तरीके से अगर हम नाम ही गिनाएं तो हम भारतेंदु की कविता को छोड़कर समकालीन कविता पर बात नहीं कर सकते। हालांकि भारतेंदु ने भाषा के स्तर पर एक पुरानी भाषा ही कविता में अपनाई थी, ब्रज भाषा, मगर जो उनकी मुकरियाँ थीं, उनके नाटकों के बहुत सारे जो गीत थे, लावनियाँ थीं, उनमें आधुनिक चेतना का एक स्वर दिखाई दिया जो आगे बढ़ता हुआ क्रमशः द्विवेदी युग में उसकी नैतिक चेतना से, देश से, स्वदेश प्रेम से, स्वदेश के निर्माण की के सपनों से जुड़ा। छायावादी कवियों ने, जिनमें समकालीन कवि सबसे ज़्यादा निराला से खुद को जोड़ते हैं, उसमें आकर देखिए तो किस तरह से एक देश का, उसके नवजागरण का स्वप्न देखा जाता है और उसी निरंतरता से संवाद करते हुए छायावादोत्तर रचनाशीलता के भीतर, उस इतिहास के भीतर हम देखते हैं जिसमें कई तरह की प्रवृत्तियां दिखाई देती हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा अग्रगामिता अगर कहीं पहचानी गई तो प्रगतिशील कविता में पहचानी गई। प्रगतिशील कविता के वो कवि जिन्हें हम नागार्जुन, त्रिलोचन, केदारनाथ अग्रवाल, मुक्तिबोध, शमशेर जैसे कवियों के रूप में जानते हैं, ये तमाम कवि निराला की चेतना से जुड़ते हैं। भाषा के स्तर पर निराला जो नयापन दे रहे थे, छंद के स्तर पर निराला जो नयापन दे रहे थे, विषय के स्तर पर निराला जो नयापन दे रहे थे, उससे जुड़ते हैं। उसके अलावा अगर हम इस बात को न भूलें कि ये सारी कविताएं स्पष्ट रूप से एक ऐतिहासिक समय से अंतरक्रिया करते हुए जो भी नयापन है, भावबोध के स्तर पर, मूल्य चेतना के स्तर पर, शिल्प के स्तर पर संवाद कर रही हैं, अंतरक्रिया कर रही हैं। जब हम समकालीन कविता कहते हैं तो देखिए इसमें एक शब्द है समकाल। क्या है ये समकाल? आपने कहा उन्नीस सौ अस्सी। उन्नीस सौ अस्सी का समय भारतीय समाज के इतिहास का एक बहुत हलचल भरा समय है। एक तरफ ये विरासत है इन कवियों की और दूसरी तरफ एक तरीके से प्रगतिशीलता के जो मूल्य हैं, जो थोड़े प्रखर मूल्य थे, जिसमें धूमिल हैं, ख़ास तौर से मैं धूमिल का नाम लूँगी, इन कवियों के रूपों को।
प्रोफेसर त्रिपाठी जी, अभी अंत में इस में प्रोफेसर चंद्रकला त्रिपाठी जी ने धूमिल का नाम लिया और धूमिल का नाम लिया यानी एक राजनीतिक चेतना का नाम लिया। दूसरा ये भी है कि धूमिल की कोई परंपरा नहीं है, धूमिल की पहले भी कोई परंपरा नहीं और धूमिल के बाद भी कोई परंपरा नहीं है। धूमिल बनारस के थे, आप भी बनारस के हैं, धूमिल को आपने देखा भी होगा, धूमिल के साथ भी रहे होंगे। आप क्या धूमिल को किस तरह से समकालीन कविता में रखना चाहेंगे?
धूमिल बनारस के कवि थे, धूमिल गांव के रहने वाले थे और एक विद्यालय में वो अध्यापक थे। जो समकालीन राजनीति उनके समय की थी और जो समाज था उसको उन्होंने बहुत अच्छी तरीके से देखा था। शहर के रहने वाले लोगों को और शहर के समाज में रहने वाले जो विभिन्न समुदाय हैं ऐसे लोगों को, और गांव के अंदर जो समाज है उस समाज में जो विभिन्न समुदाय हैं, जो श्रमशील जातियां हैं, उन सबको देखा था। और देश की राजनीति, राजनीति में बड़ी बड़ी बात होती तो उसको आधार बनाकर के उन्होंने कविताएं लिखी। जैसे एक उनकी बहुत प्रसिद्ध कविता है जो मोची राम है,
जी।
जी जी।
तो उसमें वो समाज, राजनीति और उसको देखने की दृष्टि जनता की भी और हमारे शासन सत्ता में जो बैठे हुए लोग हैं उनकी भी, उसको बहुत बारीकी से वो आदमी देख रहा था और व्यक्त कर रहा था। उनकी परंपरा आगे नहीं बढ़ी जैसा कि आपने कहा, उसका कारण ये है कि उस तरीके की चुनौती देने का साहस हमें लगता है कि धूमिल के अलावा और लोगों में शायद नहीं था। जिस तरीके की चुनौती दी उन्होंने, जिस तरीके के शब्दों का उन्होंने प्रयोग किया है और जिस तरीके से उन्होंने देखा है कि आ, कैसे जो एक समुदाय है आ, जिसके पास ज्ञान नहीं, कुछ नहीं, लेकिन वो मोची के पास जब जूता, मोची राम वाली ही कविता को ही अगर उदाहरण लें तो कितने अच्छे तरीके से व्यंग्यात्मक लहजे में उन्होंने उस पर टिप्पणी की है कि वो ऐसे ठोको, यहाँ मारो, यहाँ कील है। तो इस तरीके से जो एक यथार्थ जीवन का है जिसको उन्होंने देखा और उसको उन्होंने उस तरीके से व्यक्त किया कि श्रमशील मनुष्य के साथ जो व्यंग भी उन्होंने किया कि उस आदमी के पास कोई ज्ञान नहीं, उसको कोई जल्दी नहीं, कहीं जाना नहीं है, लेकिन वो ऐसे आचरण कर रहा है जैसे कि उससे ज़्यादा महत्वपूर्ण कोई नहीं। तो जो मन समाज के भीतर जो दोरंगापन है और उसी तरीके से संसद में भी जो दोरंगापन है, उन दोनों को एक साथ करके धूमिल ने देखा हमेशा।
मैं खड़से साहब ये जानना चाहता हूँ कि चूँकि दोनों भाषाओं को आप समान रूप से जानते हैं, क्या जो हिंदी की जो परंपरा है, जो समकालीन कविता की जो परंपरा है हिंदी की, जिसकी राजनीतिक चेतना की बात हम कर रहे हैं, क्योंकि वो दौर जो अस्सी के आसपास का, अस्सी से पहले का जो दौर है, वो नक्सलवाद का भी दौर है।
जी जी।
तो वो नक्सलवाद की असल में ये पैदाइश हैं सब, चाहे आलोक धन्वा हों या धूमिल हों या या जो राजनीतिक चेतना है, मतलब मसलन रघुवीर सहाय में जिस तरह जिस तरह की राजनीतिक चेतना है, तो क्या मराठी साहित्य में भी इस प्रकार की कोई राजनीतिक चेतना है?
जी। जी। मराठी साहित्य में भी राजनीतिक चेतना है। विशेष रूप से विद्रोह की कविताएं मराठी कविताओं में बहुत ज़्यादा है। राजा ढाले या नामदेव ढसाल, इस प्रकार के जो कवि रहे, जिन्होंने दलित साहित्य के माध्यम से एक नई बात कहने की कोशिश की, केवल वो वहीं तक नहीं रुके। दूसरे जो सतीश कालसेकर जैसे कवि रहे हैं, उन्होंने समाज में जो विसंगतियां हैं उन पर प्रहार किया है, रूढ़ियों पर वो बोले हैं, और विशेष रूप से राजनीतिक विसंगति जो है, जिसमें आश्वासन है लेकिन उसके फलश्रुति कुछ नहीं है, ऐसे विषयों पर इन कवियों ने बहुत तेज़ी से और बहुत तीखेपन से लिखा और कहा है।
तो जिस प्रकार हिंदी में राजेश जोशी हैं या पवन करण हैं या दुष्यंत कुमार हैं, इस प्रकार की भावभूमि के कवि मराठी में भी रहे हैं। दुष्यंत कुमार का असर इतना ज़्यादा मराठी पर हुआ कि मराठी के कई कवियों ने गज़लों में अपनी बात कहनी शुरू की और बहुत सारे लोग, बहुत सारे कवि मराठी में गज़लकार के रूप में प्रसिद्ध हुए और उनकी भावभूमि ठीक दुष्यंत की तरह तो नहीं थी, लेकिन अपने समय को और अपने भूगोल को उन्होंने बड़े अच्छे ढंग से अपनी कविताओं में, अपनी गज़लों में उन्होंने ढाला है। जैसा कि अभी त्रिपाठी जी ने कहा, धूमिल का असर भी मराठी पर काफ़ी रहा है। और ये तो नहीं कहना चाहिए कि किसी कविता की तरह कोई कविता लिखा लिखता है, लेकिन उस धारा के कवि बहुत मराठी में भी रहे हैं। मराठी में पहले से ही विद्रोह खासकर व्यवस्था के प्रति वो बहुत तेज़ी और तीखेपन से रहा है। आज के कवि उस प्रकार की बात कर रहे हैं। अभी जो फिल्म आई है मराठी में, उसका मैं विशेष रूप से उल्लेख करना चाहूँगा और उसने चारों तरफ ध्यान आकर्षित किया है।
कौन सी फ़िल्म?
वो फिल्म है सैराट।
सैरा।
सर अभी
और उस सैराट फिल्म में जो सामाजिक भेद है उसके प्रति जो सवाल उठाए गए हैं वो केवल एक कलात्मक फिल्म के रूप में नहीं, बल्कि समाज की जीवंत स्थिति को उस व्यक्ति ने सबके सामने, दर्शकों के सामने रखा है। ये बात विशेष रूप से मैं इसलिए कहना चाहता हूँ कि वो डायरेक्टर, वो निर्देशक मूल रूप से कवि है और पहले उसने कवि के रूप में मराठी में अपनी जगह बनाई और इस प्रकार की फिल्में उस आदमी ने दी, उस व्यक्ति ने दी, उस निर्देशक ने दी, जो समाज के ज़मीन से जुड़े हुए लोगों से वो फिल्म सीधे संवाद करती है। आज मुझे लगता है हिंदी में भी और मराठी में भी बहुत अच्छे ढंग से समकालीन कविताएं लिखी जा रही हैं जो हमारे आसपास को शब्दबद्ध करती हैं।
डॉक्टर बुद्धनाथ जी, आप मंच से भी जुड़े रहे हैं और गीत की विधा जो ये मानी जाती है कि हिंदी में अब छंद का प्रयोग लोग कम कर रहे हैं, छंद की तरफ लोग कम ध्यान दे रहे हैं। समकालीन कवि हों या आज के बिल्कुल एकदम अधुनातन कवि हों, वो छंद का उस तरह से प्रयोग नहीं कर पा रहे हैं जिस तरह से आपने छंद को साधा है। आप क्या समझते हैं कि कि जो हिंदी का जो मंच है, क्या समकालीन कविता और मंच का कोई संबंध है? और हमारे जो समकालीन कवि मंच पर क्यों नहीं गए? क्योंकि एक प्रश्न ये उठता है कि जैसे उर्दू में आज भी बड़े से बड़ा शायर मंच पर जाना पसंद करता है, मुशायरे में जाना पसंद करता है, लेकिन हिंदी का अदना से अदना कवि मंच पर जाना पसंद नहीं करता।
बहुत अच्छी
तो ये क्या वजह है?
जी।
ये द्वैत क्यों हो गया? क्या हमने मंच को उन लोगों के लिए छोड़ दिया है जो मसखरे हैं, चुटकुलेबाज हैं, उन लोगों के लिए छोड़ दिया है?
या मंच को गंभीरता से लेना हमारे कवियों ने बंद कर दिया है, या उसको एक तरह का वो मानते हैं कि मंच पे जाने का मतलब हम कोई छोटे कवि हो गए। आप आप क्या मानते हैं इस?
मूल बात यह है कि जो आपने कहा कि मंच की तो मंच एक कविता को समाज में ले जाने का एक माध्यम हुआ करता था, अभी नहीं है, क्योंकि अभी जो है मंच धीरे धीरे इन लोगों के कारण जिन्होंने कि छंद को छोड़ दिया, तो छंद को छोड़ने के कारण उनका उनकी पकड़ कम हो गई समाज पर। एक बहुत उदाहरण छोटा सा देना चाहूँगा कि एक बार श्रीकृष्ण तिवारी और धूमिल जी दोनों बैठे थे, उनका हो गया कि अच्छा चलो हम लोग मजदूर से ही बात करते हैं, किसकी कविता समझी जाती है।
जी।
और एक रिक्शा वाले को बुलाया गया, रिक्शा वाला बैठाया गया, तो धूमिल ने भी कविता सुनाई, श्रीकृष्ण तिवारी ने भी कविता सुनाई। श्रीकृष्ण उससे पूछा कि कौन सी कविता तुम्हारी समझ है? कविता तो आपे के ठीक रहल, उनकर कुछ हमारे समझ में नहीं आई। तो, तो जिसके लिए आप लिखते हैं उसकी समझ में नहीं आ रही, एक प्रश्न है। दूसरी बात यह है कि जो छंद को छोड़ने से उसकी पहचान पर भी असर पड़ा है। हम एक बहुत बुरी बात ये हुई है कि विश्वविद्यालयी शिक्षा में कविता के एक अधूरे रूप को, हिंदी कविता के अधूरे रूप को ही प्रस्तुत किया गया। अगर उर्दू कविता में जो जो मंच पर जाते हैं उनका भी उतना ही महत्व है जो कि पत्र पत्रिकाओं में है। हिंदी में ऐसा क्यों नहीं हुआ कि शंभुनाथ सिंह, वीरेंद्र मिश्र, ये सब जो कि बहुत बड़े महारथी हैं कविता के, उनको क्यों नहीं लिया गया? ये सबसे बड़ा सवाल है। और इसको, इसके कारण अगर हम मानते हैं कि पचास साल में हिंदी कविता मरी है, मरणोन्मुख हुई है, तो इसमें कोई हमको कोई अपशब्द न कहे। ये स्थिति ये है कि हिंदी कविता से लोग, बच्चे जो हैं आतंकित हो गए हैं, क्योंकि नकारात्मक कविता ज़्यादा आ गई है इसके माध्यम से, जो मुक्त छंद मुक्त कविता के माध्यम से। पहचान एक आवश्यक तत्व है कि किसको हम कविता कहेंगे, किसको कविता हम नहीं कहें, इसका भी कोई एक मानदंड होना चाहिए। और दूसरी बात यह है कि कि कौन सी हमको कविता केवल नकारात्मक कविता ही कविता है, सकारात्मक कविता कविता नहीं है, ये भी हमको विचार करना है। अगर शंभुनाथ सिंह कहते हैं कि बादल को बाहों में भर लो, एक और अनहोनी कर लो, तो ये भी आधुनिक समझ की और एक वैज्ञानिक सोच को प्रस्तुत करने वाली कविता है, इसको क्यों नहीं जगह मिलेगी?
सही।
तो ये एक जो एकांगी हुआ है, उसके कारण, उसका कारण क्या है वो आप विश्वविद्यालय के लोग बता सकते हैं। मैं तो विश्वविद्यालय में पढ़ा लिखा नहीं हूँ, लेकिन मैं इतना जानता हूँ कि अगर समाज में आपको कविता को ले जाना है तो आप इन्हीं माध्यमों से, जिसको कि हम सदा नीरा कहते हैं, नवगीत विधा अभी आई है और लोग धीरे धीरे उसकी ओर आ रहे हैं, बढ़ रहे हैं। विश्वविद्यालयों में भी उस पर शोध हो रहा है, नए नए बच्चे जो है लिख रहे हैं।
विश्वविद्यालयों और महाविद्यालयों और विद्यालयों के पाठ्यक्रम में जो कविताएँ लगाई जाती हैं, उनका एक दूसरा पक्ष है।
उनकी उनका
बहुत सी कविताएं तो इसलिए याद हैं कि वो पाठ्यक्रमों में हैं।
बस तो
बहुत
यदि वो वो
पाठ्यक्रमों
सही बात।
पाठ्यक्रमों में नहीं आती तो शायद
तो पाठ्यक्रमों में
जी जी जी
वो याद नहीं रह पाती।
होने के नाते
जी जी।
जी।
जो पढ़ने लिखने वाला संसार है उसके बीच में, लेकिन सामान्य जनता के बीच में जो चीज़ें होती हैं, जो कविताएं याद रह जाती हैं, वो दूसरे तरीके की कविताएं होती हैं।
जी।
अब जैसे मुक्तिबोध की कविता है, अब तक क्या किया, जीवन क्या जिया, है ना।
जी। हम्म।
अब जो सुनेगा वो एक जो आत्मालोचन है उनका,
जी।
सही है, सही सही।
वो आपको स्पर्श करेगा ही करेगा।
भूतों की शादी में कनातों से तन गए।
कनात से तन गए, है ना, किसी व्यभिचारी के बन गए बिस्तर।
हम्म। जी। बन गए बिस्तर। हाँ।
तो ये सारी चीज़ें जो है निर्भर करती हैं कि आ, कौन सा कवि
जी। क्या कहना चाहते हैं?
जनता में स्वीकृत किस कारण से है, उसकी लोकप्रियता क्यों बढ़ रही है,
जी।
अब जैसे आ, मुझे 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 थोड़ा सा
क्योंकि उसको स, आ, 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 आज भी तुलसीदास को ज़्यादा लोग पढ़ते हैं।
बुद्धिनाथ जी, मैं खास तौर से ये कहना चाहती हूँ कि आ, अगर जनता को हम संवेदना की उच्चतर भूमि पर लाना चाहते हैं, चेतना की उच्चतर भूमि पर लाना चाहते हैं, तो केवल कविता को ही नहीं, बहुत सारी चीज़ों को वातावरण बनाना पड़ेगा। सारी जिम्मेदारी हम कविता पर नहीं छोड़
बिल्कुल सही बात है।
हाँ, समाज
हम्म,
सकते।
का
नहीं कर सकते हैं।
सही है।
हाँ, क्योंकि आ, मुझे याद है, मैं आप आप बनारस के हैं, आप जानते हैं कि बनारस में गिरजा देवी, बिरजू महाराज, सितारा देवी को आम जनता सुनती देखती ही नहीं है, समझती भी है।
और सारे विषय भी नहीं हो सकते कविता के। हम्म।
जी।
हम्म हम्म।
एक बहुत ही मामूली मूंगफली बेचने वाले ने अपने बगल में बैठे पंडित जैसे व्यक्ति को जब वहां सिर हिलाते देखा जहां लय टूट रही थी, तो उसको मारा और कहा कि समझ में कुछ आ रहा है कि बिना मतलब सिर हिला रहे हो।
हम्म।
सिर हिलाना भी
मुझे लगता है कि अब मैं टोकना चाहूँगा कि जो कविता की जो एक कविता पाठ को समझने की जो एक चाहिए वाचिक परंपरा होनी चाहिए, क्योंकि श्रोता में वो
वो बिल्कुल
राइट, बिल्कुल ठीक।
गुणवत्ता होनी चाहिए जो पहले थी।
हम्म।
पहले के कवि सम्मेलन इसलिए महत्वपूर्ण थे कि उसमें जो कविता पढ़ी जाती थी उसको लोग समझते थे और उसका एक श्रोता वर्ग तैयार होता था।
बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
सही।
इस समय जो है जो जो छंदमुक्त कविता के कारण इसको हम एक तरह से कहेंगे नाट्य संवाद की तरह, जो भी कविता नाट्य संवाद की तरह से होती है वो कविता चलती है।
अब जैसे बिल्कुल हम्म,
बंगला में वही कविता जो है पढ़ी जाती है, नहीं कोई पसंद करता है, लेकिन उसी को जब आवृत्तिकार नाट्य संवाद के रूप में उसको प्रस्तुत करता है तो उसको सुनने वाले ज़्यादा लोग हैं।
पढ़ता है।
एक ये बहुत सही बात
सही
तो तो
आपने कही।
सही सही।
ये ये चीज़ आप जिसकी चर्चा कर रहे हैं कि छंदमुक्त कविता में, उसमें वो जो नाट्य संवाद का तत्व है उसको लोग पसंद करते हैं, वो छंदमुक्त कविता में है।
सही है।
अगर वो हम उसको गीत में कहेंगे, धूमिल की कविता को अगर हम गीत में बंद करेंगे वो दो कौड़ी का हो जाएगा, ये सही है। लेकिन
अच्छा चंद्रकला जी, एक बात बताइए, आपने जैसे ये कहा कि जनता को शिक्षित करने के लिए, जनता को चेतना संपन्न करने के लिए, जनता में जाने कविता और साहित्य को, आपने कहा कि केवल कविता नहीं बल्कि पूरे साहित्य को, कला को कैसे चेतन करें।
हम्म।
तो आप देखिए कि आज जो अखबारों में विशेष रूप से, क्योंकि चेतना संपन्न करने का काम अखबारों का भी है।
हम्म।
जब ये कहा गया कि जब तोप मुकाबिल हो तो अखबार निकालो, तो
निकालो।
उस समय।
अखबार नहीं, लेकिन आज जो अखबारों की भूमिका है, आप देखिए कि जो साहित्यिक पन्ने गायब हो गए, साहित्य पे चर्चा गायब हो गई।
लेकिन उस समय इलेक्ट्रॉनिक मीडिया नहीं था। <laughs> अब गायब हो गए।
बिल्कुल।
अखबारों ने बिल्कुल जैसे अपनी एक जो बड़ी एक ज़िम्मेदारी थी साहित्य को जनता तक पहुंचाने की, उस ज़िम्मेदारी को भुला दिया, तो कैसे पहुंचेगी कविता या साहित्य की कोई भी कला?
जी जी बिल्कुल।
जी।
और सच बात यह है कि बहुत गहरी गहरा आत्मालोचन का समय है। साहित्य, शिक्षा, कला, मीडिया या जितने भी माध्यम हैं, अगर आप निर्भीक होकर बात करना चाहेंगे तो कौन सी चीज़ें उनको नियंत्रित कर रही हैं आपको देखना होगा। क्या वो चीज़ें ये चाहती हैं कि जनता साक्षर हो, समझदार हो, उच्च स्तरीय स्तर पर चेतना संपन्न हो, जिसका मतलब होता है, जिसको हमारे बड़े कवियों ने बीड़ा उठाया था कि आप के हाथ में शक्ति जा रही है देश चलाने की, आपको प्रबुद्ध होना, आपको हस्तक्षेप करना है, आपको ज्ञानवान होना है, और ये पूरी प्रक्रिया चली है। लेकिन आज हम केवल बहुत ज़्यादा पढ़ने वाले हमारे बच्चे रुपया छापने की मशीन बन जाते हैं। हिंदी कविता उधर भी इशारा करती है, है ना।
जी।
आप एक जो मूल्य चेतना का जो एक स्तर है वो बहुत कमज़ोर हुआ है। और शिक्षा में भी आप, शिक्षा जो है आजीविका का माध्यम है, शिक्षा शिक्षित होने का, चेतना संपन्न होने का माध्यम नहीं है। शिक्षा प्रकारांतर से आज, और जो ये उच्चतर जीवन का जो एक सपना बुना जा रहा है इस समय, हर व्यक्ति उधर भाग रहा है। मंच पर बुद्धिनाथ जी देखिए क्या गंभीर कविताएं लोग सुनना चाहते हैं। आप अपनी गंभीर कविताएं अपने दिल में दबाए लौट आते हैं। और ये उस मंच की बात नहीं कर रहे हैं जो सामान्य जन के बीच, आप प्रबुद्धों के बीच में बैठकर देखिए कि क्या आप
सही बात करें, बिल्कुल सही बात।
वहाँ भी लोग नहीं सुनना चाहते हैं।
विडंबनाओं की ओर गहरे इशारे करने वाली कविता कोई सुनना नहीं चाहता।
नहीं, लेकिन लेकिन एक बात बताइए कि वो उर्दू में क्यों सुनते हैं लोग?
उर्दू में भी वो कविताएँ नहीं सुनी जाती।
उर्दू में भी मैं चूंकि उर्दू में आपने आपने मेरी बहुत ही एक बहुत ही दुखती नस पे उंगली रखी।
नहीं, उर्दू में बड़े से बड़ा बड़े से बड़ा जो शायर है। जी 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 जी।
मैं गालिब को पिछले दिनों पढ़ रही थी, गालिब का और उनका समय पढ़ रही थी।
जी। जी।
गालिब को भी उनके समय में न सुना गया न सराहा गया।
नहीं,
आप आप देखिए।
नहीं।
गालिब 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 वो गालिब कठिन है जहाँ गालिब ये मानते
हम्म।
पारसी पा, पार पा,
हैं पारसी को, और वो मानते हैं कि मैं ईरान के बड़े परिवार से और बड़े उसे में हूँ, वहाँ गड़बड़ है।
वहाँ गड़बड़ हो गया।
नहीं, बहुत मीर को, मीर का क्या हश्र हुआ?
गालिब में गालिब में जब सहजता आई तो गालिब तो बड़े लोक लोकप्रिय हुए।
मैं आप जो आप आप जो प्रश्न आपने उठाया है उसका मैं जवाब देना चाहूँगा कि उर्दू में जो मुशायरा होता है उसमें जो श्रोता आते हैं वो भी एक तरह से आस्था लेकर आते हैं, एक धार्मिक भाव लेकर के आते हैं कि जैसे ये पूजा की कोई चीज़ है।
जी। जी।
वो भावना हिंदी कवि सम्मेलन में नहीं है।
हम्म हम्म हम्म।
यहाँ लोग आते हैं मज़ा लेने के लिए, ये ये मज़ा लेना और वहाँ पर वो इसलिए उसको वहाँ जो है अच्छी कविता सुनी जाती है, अच्छी शायरी सुनी जाती है, यहाँ पर अच्छी शायरी नहीं, अच्छी कविता नहीं सुनी जाती
मनोरंजन के लिए।
नहीं तो ये मज़ा लेने की परंपरा किसने ख़त्म की?
है। अब ये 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 इस हाँ, उन्होंने बंद कर दिया।
मतलब एक ज़माने में महादेवी वर्मा जाती थी, निराला जी जाते थे, मंच पर जाते थे, ये सारे के सारे
शायरी में मज़ा शब्द शायरी के
माखनलाल चतुर्वेदी।
नहीं उस
बच्चन जी जाते थे, माखनलाल चतुर्वेदी जाते
लिए ही है। शायरी का मज़ा
हाँ।
थे, हमारे बड़े साहित्यकार मंच पे गए हैं,
जो है, आनंद जो है, मज़ा माने आनंद।
हम्म।
तो क्या वजह हुई कि आज मंच हमने उन लोगों के लिए छोड़ दिया है?
मुझ, मुझे ऐसा लगता है कि ये व्यवसायीकरण इतना ज़्यादा हो गया इसका और आर्थिक पक्ष इतना मजबूत हो गया है कि लोगों को जो पसंद है उस तरह से कवि लिखना चाहता है।
नहीं लोगों उनकी जो।
मंचों पर देखिए मुख्य रूप से बुद्धिनाथ जी हैं यहाँ पर, मुख्य रूप से जो हास्य की, व्यंग्य की भी नहीं, हास्य की
बस चुटकुल नहीं नहीं
हास्य
कविताएं और चुटकुलेबाजी, चुटकुलेबाजी जब शुरू हुई तो गंभीर गीतकार भी कतराने लगे जाने से।
हास्य कविता भी नहीं, चुटकुले, केवल चुटकुले। नहीं है, नहीं कहा।
चुटकुले इसलिए कि वो हमारे गंभीर गंभीर कवि अलग हो गए, गंभीर कवि अलग हो गए।
जो छंद मुक्त लिखते थे वो तो कतरा ही गए, जो गंभीर गीतकार थे वो लोग भी कतराते हैं ऐसी जगह।
ये बड़ा कठिन समय है जिस कठिन समय में हम रह रहे हैं। हालांकि हम भूमंडलीकरण की बात कर रहे हैं, बड़े उदारीकरण की बात कर रहे हैं, लेकिन इस उदारीकरण ने, इस भूमंडलीकरण ने कलाओं को बहुत पीछे धकेल दिया है। इसलिए नई पीढ़ी आज कलाओं की ओर नहीं जा रही है, साहित्य की ओर नहीं जा रही है। कलाओं से उनका कोई वास्ता नहीं है, बल्कि वो उन चीज़ों की ओर जा रही है जो कि उसे पैकेज दे सकें, बड़ी नौकरी दे सकें, विदेशों में भेज सकें। तो एक बड़ा संकट समकालीन कविता के सामने है और मैं यदि इसे कहूँ कि साहित्य के सामने एक बड़ा संकट आज हमारे सामने है, उस बड़े संकट पर भी आप लोगों ने प्रकाश डाला, उस पर चर्चा हुई और समकालीन कविता के चुने हुए मुद्दों पर, उनकी चुनौतियों पर जिस तरह से खुले रूप में चर्चा हुई, आप सब लोग इस परिचर्चा में आए, समकालीन कविता पर बात की, आप सबका बहुत बहुत हार्दिक धन्यवाद।
आपको भी धन्यवाद बहुत बहुत।